नमस्कार मैं हूँ अंकूर और आप देख रहे हैं सत्तिहिंदी.com आई एक नधर डालते हैं अब तक की सुल्ख्यों पर प्रवासी मजदूरों, रेडी पटरी वाले, विक्रेता, छोटे किसानों और खुदगा रोजगार करने वालों के लिए एलान किया इस दोरान उनों ने कहा जो प्रवासी मजदूर अपने राज्यों में वापस गए हैं उनकी मदद करने के लिए 10,000 करोर रुपए खर्च किये जा चुके हैं वापस लोटे 40-50 फीसेदी मजदूरों ने मनरेगा में काम करने के लिए नामंकन कराया है जो पिछले साल मई महीने के मुकाबले काफी ज्यादे है मजदूरी की दिहारी 182 रुपए प्रति दिन से बढ़ा कर 202 रुपए प्रति दिन कर दी गई है वित्तमंतरी ने कहा कि अगले दो महीनों तक सभी प्रवासी मजदूरों को मुफ्त अनाज दिया जाएगा उन्होंने बताया इस योजना के दाएरे में वो मजदूर भी आएंगे जो खादि सुरक्षा कानून के दाएरे में नहीं आते इस योजना का फाइदा उन मजदूरों को भी मिलेगा जिनके पास राशन कार्ड नहीं है उन्होंने कहा ऐसे आठ करोड प्रवासी मजदूरों के लिए 3500 करोड रुपए का प्राबधान किया गया है अगले दो महिनों तक हर प्रवासी मजदूर परिवार्खू 5-5 किलो गेहू या चावल और 1 किलो चेना मिलेगा फित्मंत्री ने कहा कि One Nation One राशन कार्ड की योजना पर काम किया जा रहा है ये हर राज में लागू होगा प्रवासी किसी भी राज्ज के राशन डिपो से इस कार्ड की मदद से राशन ले सकता है रेडी पट्री वालों को 10,000 रुपए प्रतिव्यक्ति दिये जाएंगे जिससे लॉकडाउन के बाद ये अपना काम शुरू कर पाएं इससे 50,000,000 लोगों को लाब मिलेगा केंदर ने इसके लिए 5,000 करोड रुपए दिये हैं ये योजना महीने भर के भीतर लॉंच हो जाएगी वित्मंत्री ने कहा कि नावाड को किसानों के लिए 30,000 करोड रुपए का अत्रिक्त Emergency Working Capital Fund भी मोहिया कराया जाएगा इसके लाबा किसानों से 3 महीने के ब्याज नहीं लेने का फैसला किया गया था इसे 31 मार्च 2020 तक बढ़ा दिया गया है वित्मंत्री निर्मला सितामर ने दाबा किया है कि बीते दो महीनों के करोना काल में केंदर सरकार ने 3 करोड छोटे किसानों को क्रिशी कर्ज दिये हैं कुल मिला कर 4 लाग करोड रुपए से ज्यादा के कर्ज दिये गए हैं वितमंत्री ने कहा कि आसंगटी छेत्रों में काम करने वाले सिर्फ 30 फिसदी वंच दूर ही नियुनतम वेतन का फाइदा उठा पाते हैं पूरे देश में एक जैसा नियुनतम वेतन लागू किया जाएगा ताकि छेत्री असमानता दूर हो इसे कानूनी रूप दिया जाएगा भारतिय रेलवे ने सभी ट्रेनों को 30 जून तक के लिए रद कर दिया है रेलवे ने कहा है कि जिन लोगों ने टिकेट बुक किया था उन्हें पूरा पैसा रेफंड कर दिया जाएगा इन ट्रेनों के लिए टिकेट लोगडाउन के दौरान तब बुक कराए गए थे जब रेलवे ने जून तक के लिए बुकिंग खोल दी थी लेकिन स्वरमे की स्पेशल ट्रेन और 12 मैंसे चलाए गए इस स्पेशल ट्रेन चलती रहेंगी बारसरकार ने स्पेशल ट्रेनों को चलाने की मंजूरी दे दी है और चलने भी लगी है इसी क्रम में स्पेशल ट्रेन के लिए 2,34,411 यात्रियों ने टिकेट बुक किये हैं जिससे रेलवे को 45.30 करोड रुपए मिले हैं वेशुसास्तर संगठन ने यानि WHO ने दुनिया भर को करोणा वाइरस को लेकर चेताते हुए कहा है कि हो सकता है कोविड-19 कभी खत्म ही ना हो वेशुसास्तर संगठन के आपातकालीन मसलों के निदेशक माइकल रियान ने HIV का उधारन देते हुए कहा ये वाइरस भी कभी खत्म नहीं हुआ बारत में बीते 24 घंटों में करोणा के 3722 नए मामले आये हैं और 134 मोते हुए हैं इसके लाबा 1894 में लोग ठीक भी हो चुके हैं जिसके बाद कुल संक्रमितों की संख्या 78,003 हो गई है जबकि मरने वालों की संख्या 2549 हो गई है अभी तक कुल ठीक होने वालों की संख्या 26,234 है और कुल एक्टिव मामले 49,219 हो गई हैं देश के सबसे ज़्यादा करोणा प्रभावित राज्य माहराष्ट में संक्रमितों की संख्या 25,922 हो गई है दूसरे स्थान पर गुजरात हैं जा करोणा मरीजों की संख्या 9,266 है तमिलाडू में भी संक्रमितों की संख्या 9,227 हो गई है दिली के स्वास्तर विबाग में बताया है कि बीते 24 घंटों में 472 नए मामले सामने आए हैं यह एक दिन में COVID-19 के नए मामले सामने आने का अब तक का सबसे बड़ा आकड़ा है दिली में आप संक्रमित के कुल मामले 8,470 हो गए हैं वहीं COVID-19 से मरने वालों की संख्या बढ़कर 115 हो गई है वहीं 3,045 लोग इलाज के बाद पूरी तरह ठीक भी हो चुके हैं केंद्रिय मंतरी नेतिन गड़करी ने समाचार चैनल N.D.TV को एक इंटरविव में करोना वाइरस के बारे में कहा ये कुदरती वाइरस नहीं है ये कृत्रिम वाइरस है ये वाइरस एक लेबोरेटरी से आया है मतादें से पहले अमेरिका के विदेश मंतरी माइक पॉम्पियो ने भी कहा था ये वाइरस चीन के वहान शहर की एक लैब से आया है और अमेरिकी राष्पती टम भी ऐसा ही कहते रहे हैं महराश के मुख्यमंतरी उद्धव ठाकरे गुरुबार को राज विदान परिशद के लिए निर्गरोच चुन लिये गए इसके साथ ये उद्धव ठाकरे की मुश्किलें भी खत्म हो चुकी है उद्धव ठाकरे मंगलवार या बुदवार को MLC पत की शपत लेंगे उदर उद्धव ठाकरे के अलावा आठ अन्य उम्मीदवारों को भी राज विदान परिशद के लिए गोशित किया गया है भारत की सरकारी विमानन कंपनी एर इंडिया ने ट्विट कर जानकारी दी है कि भारत से अमेरिका, बिटेन, औस्टेलिया, फ्रांस, सिंगापूर और जर्मनी की फ्लाइट्स की बुकिंग गुरुबार 14 मई 2020 को शाम 5 बजे से शिरू हो जाएगी एर इंडिया के अनुसार टिकेटों की बुकिंग कंपनी के वेबसाइट से हो सकेगी, इसके लावा एर इंडिया ने बताया कि विदेशों में फसे भारतियों को वापस लाने के लिए दूसरे चरण में 16 मई से 32 देशों में फ्लाइट्स बेजी जाएगी दुनिया भर में करोना वाइरस से करीब 3 लाख मौते हो चुकी है, जौन हॉपकिन्स इनुबर्शिटी के अनुसार दुनिया भर में कुल 2,97,000 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि संक्रिमितों की संख्या 43,69,000 को पार कर चुकी है अमेरिका में कुल संक्रिमितों की संख्या 13,90,000 से ज़्यादा हो गई है, जबकि मरने वालों को आकरा 84,199 हो गया है वहें रूस में कुल संक्रिमितों की संख्या 2,212 हो चुकी है बिर्टिन में संक्रमितों की संख्या 2,30,000 से जादा हो गई है और मृतिकों की संख्या 33,000 से जादा है इस पेन में भी संक्रमितों की संख्या 2,28,000 से जादा हो गई है और मृतिकों की संख्या 27,104 है इसके राब इटली में वहिकुल संक्र में 2,22,000 उच्पे हैं और मरने वालों कांकडा 31,000 से अधिक है अब तक के खबरों में इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रहे है सत्थिंदे.com के साथ